ये दो मुख्यमंत्री जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार या केंद्र की सरकार से इनका कोई जुड़ाव नहीं, ना विचारधारा मिलती है। इनकी राजनीति किसकी तरह है वो भी जानते हैं लोग, पूरा देश जानता है कि वोट बैंक की राजनीति पे कांग्रेस की तरह ही ये लोग चल रहे हैं। जब ऐसे लोग, जब अपने स्वार्थ में आदमी बैठता है कि मेरी वोट बैंक है, इस समाज के लोग को पकड़ लूंगा तो मेरा मेरा वोट अगला चुनाव चौबीस में इफेक्ट करेगा, तो अब आप पूरे राज्य को खतरे में, आग में झोंक देते हैं। वही हुआ कलकत्ता में, वही हुआ Bihar में। एक बार भाजपा की सरकार वहां बना लीजिए, फिर दंगा करके दिखाइए। अमित शाह जी ने हमारे बोल के गए वहां।
हमारे साथ बातचीत करने के लिए हैं भारतीय जनता पार्टी के सुपरस्टार, स्टार प्रचारक हैं, गोरखपुर से सांसद हैं, सुपरस्टार भी हैं, राजनेता भी हैं, Ravi Kishan जी। Ravi Kishan जी, उत्तर प्रदेश गोरखपुर के सांसद हैं आप। उत्तर प्रदेश में इस पूरे पिछले हफ्ते में हमने देखा कि किस तरीके से पूरे देश भर में हिंसा हुई, बंगाल में हिंसा हुई, महाराष्ट्र में हिंसा हुई, Bihar में सबसे ज्यादा आपने आप, आपने देखा होगा हिंसा हुई, लेकिन उत्तर प्रदेश में नहीं हुआ। पहले तो उत्तर प्रदेश में बहुत सारी हिंसाएं होती थी, अब क्या हो गया उत्तर प्रदेश में?
देखिए, जब मुख्यमंत्री कानून प्रशासन लॉ के साथ चलें, जब आपके प्रधानमंत्री उसमें बिलीव करें, आप उन दो स्टेटों की बात कर रहे हैं जहां पे nitish kumar जी हैं, जहां भारतीय जनता पार्टी से उन्होंने नाता तोड़ा या धोखा दिया, जो भी किया वो जग जाहिर है। वहां Mamta जी हैं, कलकत्ता, वहां भी देखिए। ये दो मुख्यमंत्री जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार या केंद्र की सरकार से इनका कोई जुड़ाव नहीं, ना विचारधारा मिलती है। इनकी राजनीति किसकी तरह है वो भी जानते हैं लोग, पूरा देश जानता है कि वोट बैंक की राजनीति पे कांग्रेस की तरह ही ये लोग चल रहे हैं। Mamta जी वोट बैंक की राजनीति पे बची हैं अभी तक, उनकी सरकार बची है। नीतीश बाबू अपनी कुर्सी बचाने के लिए कुछ भी करते हैं, ये भी जग जाहिर। तो वो जब ऐसे लोग, जब अपने स्वार्थ में आदमी बैठता है कि मेरी वोट बैंक है, इस समाज के लोग को पकड़ लूंगा तो मेरा मेरा वोट अगला चुनाव चौबीस में इफेक्ट करेगा, तो अब आप पूरे राज्य को खतरे में, आग में झोंक देते हैं। वही हुआ कलकत्ता में, वही हुआ Bihar में। क्यों उत्तर प्रदेश में नहीं हुआ? तो जी योगी महाराज हैं वहां, वहां आप दंगा करेंगे तो आपको सरेआम समाज के सामने आपका चेहरा कानून के दायरे में लाके बुलडोजर द्वारा और जेल के सलाखों के पीछे डालने में एक क्षण नहीं लगेगा, एक क्षण नहीं, क्योंकि वहां पर जहां पर मोदी जी योगी जी हैं वहां पर वोट बैंक की राजनीति नहीं होती।
देश, राष्ट्र सर्वोपरि, जनता देवतुल जनता पहले, सुरक्षा पहले, व्यवस्था पहले, कानून तोड़ने की हिम्मत या ताकत किसी में नहीं होनी चाहिए, यही सिखाया गया है भारतीय जनता पार्टी में। उत्तर प्रदेश में ताकत नहीं है, इसीलिए कहते हैं महाराज जी मिट्टी में मिला देंगे, क्योंकि वो जब वो कहते हैं मिट्टी में मिला देंगे तो बाबू वो मिट्टी में मिला देते हैं।
देखिए nitish kumar, nitish kumar एक नए तरीके से अंदाज में नजर आए। वो इफ्तार पार्टी में गए, Bihar झुलस रहा है, दंगे हो रहे हैं, फसाद हो रहे हैं, उनके खुद के गृह जिले में दंगे फसाद हो रहे हैं, लेकिन वो इफ्तार पार्टी में जाते हैं और पीछे दीवार पर लाल किला बना हुआ है। क्या मायने इसके? अपने आप को प्रधानमंत्री के तौर पर दिखाना चाहते हैं माइनॉरिटीज के सामने?
देखिए, बहुत ही बड़े वरिष्ठ लोग हैं, बहुत बड़े नेता हैं ये लोग, अब बहुत बड़ा इनका कद है, बहुत बड़े लोग हैं, बहुत बड़े, राजनीति में भी बहुत बड़े, लेकिन हम लोग भी जीवन में बहुत रेंग कर ऊपर आए। Ravi Kishan एक नाम बनाया इस देश ने, जहां तक हमने भी जिंदगी को और लोगों को पढ़ा है, बहुत ही ये छोटी हरकतें हैं। राजनीति एक स्वार्थ, एक कुर्सी, प्रधानमंत्री का सपना, क्षमा चाहते हैं नीतीश बाबू के लिए बहुत दूर है, बहुत दूर। छोटी पोखर में रह के, पोखरा समझते हो, एक पोखरा होता है गांव देहात में कहल जाला, जेकरा में एगो पोखर का सोच बा। ये पोखर का सोच रख के आप समंदर का तैराक ना बन पाईबा। इस पोखर का सोच है कि यहाँ ये इफ्तार कर लिए, वहां कर लिए, पीछे लाल किला लगा ले, घर में अपने बेडरूम में लाल किला लगा दें, कोई नहीं बना, हर जगह लगा लें। आप पूरे अपने घर ही में लाल किला का आजकल वो आता है, क्या कहल जाला वो चिपकाते हैं जो वॉलपेपर, लाल किला का वॉलपेपर लगा लीजिए, पूरा डाइनिंग टेबल पे लगा लीजिए, कपारे में मढ़ लीजिए, बदन पे लपेट लीजिए, वो जो मन है आप लाल किला, पूरा लाल किला प्लेट बना लीजिए, जो मन है, लेकिन उससे कुछ नहीं होगा।
कुतुब मीनार का भी लगा लो, यहाँ का वहां, जहां आगरा वाला भी।
सोच, दंगा बचा नहीं पा रहे हो, कानून नहीं, हत्याएं हो रही हैं, दिन दहाड़े लूट हो रहा, मार हो रहा, दिन भर गोली चली जा रही Bihar में, किडनैपिंग शुरू हो गया, आतंक अपने चरम सीमा पर है, दंगा अपने चरम सीमा पर, हत्याएं रोज हो रही हैं Bihar में। वही Bihar 1980 का, 90 का वापस से 70 का ले आए, पुराना Bihar वापस से जिंदा कर दिया। वही Mamta जी कर रही हैं। आग इनसे, इनसे दंगे संभलते नहीं, इनसे लोग संभलते नहीं, क्योंकि अगर एक समाज को पकड़ लेती तो उनका वोट बैंक खत्म।
Bengal में तो वीडियो आया कि किस तरीके से जो मुस्लिम युवक हैं वो हमला कर रहे हैं और हमारे चैनल के रिपोर्टर पर भी हमला किया।
जहां पर आप वोट बैंक में उनको सर पर किसी भी समाज को बनाएंगे, एक जात नहीं, एक, एक समाज, आप एक समाज के अंदर हर तबके के लोग होते हैं, उनका मन बढ़ जाता है, उनको पता है कि हमको पूरे समाज को शय मिल रही है, तो कोई भी कानून व्यवस्था खत्म होती है, उसमें हिंदू भी झुलसता है, मुस्लिम, मुस्लिम भी झुलसता है। जहां पर भी पता चलेगा क्योंकि, अ, कि सरकार हमको बचाने आ जाएगी, क्योंकि हम लोग वोट बैंक हैं सरकार के, सरकार की कुर्सी टिकी है हमारे वोट पर, हमारे जितने भी परसेंट वोट है बहुत। लेकिन अब देश निकल गया, 24 में बहुत बुरी तरह हारेंगे। यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी 350 की सीट के साथ बहुमत की सरकार बनाएंगे। इस बार Bihar 2025 में हम लोग को दे दें ये लोग एक बार, और फिर देखिए Bihar को, जैसे हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी ने कहा कि Bihar दे के तो देखो फिर कैसे चलता है, फिर दंगा किसी की हिम्मत होगी करके दिखाए Bihar में।
लेकिन
एक बार भाजपा की सरकार वहां बना लीजिए, फिर दंगा करके दिखाइए आप। अमित शाह जी ने हमारे बोल के गए वहां।